मैंने सुना मेंढर का इलाका बड़ा ख़तरनाक है, बॉर्डर का इलाका है, तो वहाँ कैसे आप पढ़ते हो?
सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो एजुकेशन फैसिलिटीज़ हैं वो वेल डेवलप्ड हैं, फ्लोरिश्ड हैं और टीचर हर कोशिश करते हैं कि वो बच्चों तक उसका जो है you know exploration ले जाएं बच्चों तक।
Mendhar degree college botanical tour करने को निकले हैं और मेंढर से निकलने के बाद जो है पहला पड़ाव चिंगस। चिंगस में हम इन बच्चों से भी जानेंगे और इनके उस्ताद साहब उस्ताद साहब से भी जानेंगे कि किस तरीके का माहौल है इन बच्चों को मिल रहा है और ख़ास तौर पे जो बॉटनी है या ज़ूलॉजी है, ये जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, इन सब्जेक्टों में आने वाले वक्त में ये बच्चे क्या करेंगे। आपका नाम?
समीना चौधरी।
समीना जी, आप आज चिंगस में आए हैं, आगे कहाँ जाना है?
आगे हमने जम्मू जाना है।
जम्मू में क्या करना है?
जम्मू में हमारा मतलब बोटेनिकल के बॉटनी और ज़ूलॉजी के रिलेटेड टूर है और उसमें हमने मतलब वैरायटी ऑफ जगह पे जहाँ पे जाना है और वहाँ पे चीज़ें एक्सप्लोर करनी है।
एक्सप्लोर करनी है। तो आपके इलाके में ख़ास तौर पे आप मेंढर से ही होंगे, तो मेंढर में किस तरीके का माहौल है बॉटनी के हिसाब से अगर देखें, किस तरह के पेड़ पौधे वहाँ पे आपको मिलते हैं?
जी। ज़्यादा नहीं तो मतलब वैरायटी, मैक्सिमम वैरायटीज़ हैं हमारे मेंढर में, जो जो उस उससे ज़्यादा हम एक्सप्लोर करने के लिए जा रहे हैं।
सरकार ने बहुत सारे अलग अलग पहलुओं पे काम कर रही है, उसमें एक पहलू है प्लांट रिसोर्स यूटिलाइजेशन, कि जो पौधे हैं उनसे हम कुछ रिसोर्सेज निकालें और उससे हम जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें।
जी, जी।
तो इस तरीके के चीज़ें भी आपको आपके उस्ताद सिखाते, टीचर आपको सिखाते हैं?
जी जी हमें हर चीज़ सिखाते हैं। हमारे कॉलेज में जितने भी वैरायटी प्लांट्स की हैं और जो भी स्पीशीज़ हैं वो उन सब के बारे में हमें बताते हैं और हर वैरायटी बताते हैं।
तो मेंढर और राजौरी पुंछ की अगर बात की जाए तो Jammu Kashmir एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हो, यूपीएससी हो या बहुत सारे अलग एग्ज़ाम्स होते हैं जिनमें कहीं ना कहीं इनके नाम हमेशा दिखते हैं।
जी।
तो क्या आपका भी आने वाले वक्त में मकसद है कि आप के एस, I S इन जगहों पे भी जो है तैयारी करें?
जी सर, हम आगे हमारा यही है कि हम आगे किसी अच्छे एग्ज़ाम्स के बारे में पढ़ें और उनकी तैयारी कर रहे हैं। उसके लिए हमें हमारा जो मेन सब्जेक्ट है वो बॉटनी और ज़ूलॉजी है और उसी को एक्सप्लोर पढ़ने के लिए हम आगे जा रहे हैं।
आगे जा रहे हैं। तो आपके वहाँ काउंसलिंग होती है कॉलेज में? जैसे हर कॉलेज में काउंसलिंग होती है, किसी बच्चे को अगर डिफ़िकल्टी आती है आईएएस के प्रिपेयर किस तरह करना है, या आगे अगर आपने एमएससी में जाना है तो आपको पता है किस तरीके से आपने यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है?
यस सर, होती है।
बताते हैं टीचर पूरा?
हाँ, पूरा एक्सप्लेन करते हैं कि आगे आपको क्या करना है या फिर कैसे जो भी हमें डिफ़िकल्टीज़ होती हैं उनको भी एक्सप्लेन करते हैं।
अब आपसे पूछेंगे आप क्या बनना चाहते हो आगे?
आगे हमने किसी अच्छे एग्ज़ाम्स की आईएएस या फिर केएएस कुछ भी।
की तैयारी करनी है।
जी जी।
तो हमारे साथ कुछ और बच्चे भी जुड़े, उनसे बात करेंगे। आपका नाम?
नजमा कौसर।
नजमा जी, आप कहाँ से हैं?
मैं भी मेंढर से हूँ।
तो मैंने सुना मेंढर का इलाका बड़ा ख़तरनाक है, बॉर्डर का इलाका है, तो वहाँ कैसे आप पढ़ते हो?
सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो एजुकेशन फैसिलिटीज़ हैं वो वेल डेवलप्ड हैं, फ्लोरिश्ड हैं और टीचर हर कोशिश करते हैं कि वो बच्चों तक उसका जो है यू नो एक्सप्लोरेशंस ले जाएँ बच्चों तक।
ले जाएं। तो कभी ऐसा लगा कि भाई कुछ पढ़ाई में बड़ा स्ट्रेस पड़ चुका है, अब पढ़ पढ़ेंगे नहीं, थोड़ा सा मतलब रिलैक्स करेंगे, मस्ती करेंगे?
हाँ, कभी कभार हो जाता है, बट ज़्यादातर यू नो काफ़ी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं और काफ़ी इंकरेजमेंट हमें मिलती है इस वजह से।
तो आपको लगता है कि जैसे एजुकेशन सिस्टम अपग्रेड हो रहा है, नई चीज़ें, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई, अब ज़्यादा स्किल बेस्ड एजुकेशन दी जाती है कि बच्चे को जो है कुछ हुनर होना चाहिए, तो आपको लगता है ये सही है या पुराना जो पहले तर्ज अमल था कि भाई बच्चों को जो है कुछ किताबें दी जाती थी, वही पढ़ाया जाता था, कोई स्किल बेस्ड स्टडी नहीं? आपको क्या लगता है नई एजुकेशन पॉलिसी अच्छी है कि पहले वाला सिस्टम अच्छा था?
या NEP वेल डेवलप्ड है और साथ में हर किस्म के स्किल के बारे में हमें जानने का मौका मिलता है। जैसे कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स बॉटनी ज़ूलॉजी रखते हैं तो उन्हें मतलब सोशियोलॉजी या फिर पॉलिटिकल साइंस के बारे में इतनी अवेयरनेस नहीं होती है।
नहीं होती है, हाँ।
तो इसमें इसका फ़ायदा ये है कि स्टूडेंट्स जो ऑलराउंडर हो जाते हैं और बाकी सब्जेक्ट्स के बारे में भी उनको जानने का मौका मिलता है।
और टीचर पूरा आपको इसमें सहयोग देते हैं?
या वो पूरा सहयोग करते हैं।
यार, मेंढर का नाम जब मैं सुनता हूँ मुझे भी डर लगता है, तो वहाँ पे आपको ये सारा सहयोग मिलता है?
हर किस्म की फैसिलिटीज़, यू नो मेंढर के मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो हैं इस बार KAS क्वालिफाई कर चुके हैं, तो वो यही है कि बेटर एजुकेशन फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। और हमारे कॉलेज की बात की जाए तो टीचर्स हर कोशिश करते हैं कि वो स्टूडेंट्स को, मतलब वीक से वीक स्टूडेंट या एवरेज स्टूडेंट देखा जाए तो उसको भी वो मतलब उस चीज़ के लिए इंकरेजमेंट करेंगे कि आप कुछ ना कुछ कर सकते हो, आपके अंदर एबिलिटी है, टैलेंट है।
तो आपने क्या बनना है आने वाले वक्त में?
अ, मैं मेरा एक है कि मैं यूपीएससी की तैयारी करूं।
हाँ, उसी के लिए प्रिपेयर करूँ।
और या मेरा मेजर सब्जेक्ट ज़ूलॉजी है, तो मैं कोशिश करती हूँ अपनी तरफ से, इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। तो आपका नाम?
तैयबा नाज़।
तैयबा जी, आप कहाँ से हैं?
मैं भी मेंढर से हूँ।
मेंढर से ही हैं।
जी।
तो बाकी वहाँ पे फैसिलिटी सारी है अवेलेबल कॉलेज में?
जी सर, सारी।
टीचर अच्छी तरह कोऑपरेट करते हैं?
हाँ जी सर, टीचर अच्छे से कोऑपरेट करते हैं।
और आपने क्या बनना है?
सर, मेरा भी है कि सिविल सर्विस के लिए प्रिपरेशन करूँ।
सारे। तो आप में से कोई एपी बनना चाहता है तो सर बने। कौन?
हाँ। मैंने करना है, एजुकेशन डिपार्टमेंट ज्वाइन करना है।
आपका नाम?
नजमा अयाज खान।
खान। खान साहब, आप मेंढर से ही हैं?
हाँ, मैं मेंढर से हूँ।
तो कभी जब धमाके वगैरह होते हैं इस इलाक, इलाके में तो डर लगता है? मतलब आप पढ़ाई पढ़ पढ़ रहे होते हो या कुछ ऐसा हो जाए?
हाँ, अगर सडनली ऐसे शुरू हो जाए तो वो वो तो कोई भी डरेगा, क्योंकि एल वैसे वो ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एलओसी के पास के लोगों को। प्रॉपर जो मेंढर सिटी है वहाँ पे इतना कोई है नहीं इशू के उससे कोई स्टडीज़ पे पड़े कोई इफेक्ट, वो एलओसी के पास वाले लोगों को ज़्यादा होता है।
जो एलओसी से भी कोई बच्चा है यहाँ पे जो आया हुआ है, मेंढर कॉलेज से है?
तो वो मैं हूँ बेसिकली, लेकिन फिर भी हम थोड़ा नहीं डर लगता क्योंकि आदत हो जाती है वैसे।
हाँ। आदत हो जाती है।
हाँ।
तो फैसिलिटी सारी हैं?
हाँ, फैसिलिटीज सब है।
तो हमारे साथ अभी हैं एक और बच्चा, माधवी जी। आप कहाँ रहते हो?
सर, मैं मेंढर में ही रहती हूँ।
मेन मेंढर?
Yes sir.
और आप के सब्जेक्ट्स क्या है?
Sir, major botany, minor computer application.
Computer application?
Yes sir.
तो कुछ पढ़ा कंप्यूटर में आपने?
Yes sir.
वहाँ इंटरनेट वगैरह अवेलेबल है?
यस सर, सब कुछ अवेलेबल है, हर एक फैसिलिटी अवेलेबल है।
तो आपने आने वाले वक्त में क्या बनना है, क्या कोशिश कर रहे हैं आप?
सर, केएस की।
केएस?
Yes sir.
हाँ, आपका नाम?
माधवी शर्मा।
माधवी शर्मा जी, आप कहाँ से हैं?
जी, मैं भी मेंढर से ही हूँ।
मतलब वहीं रहते हैं कि आपके जो वो जद थे, मतलब लाइक दादा वगैरह, वो भी मेंढर से ही थे या मेंढर के किसी गाँव से?
मेंढर से ही थे, मेंढर से ही।
मेंढर से ही थे।
जी।
तो कभी वहाँ जब हालात ख़राब होते हैं तो कैसा लगता है, मतलब पढ़ाई में कोई खलबली होती है?
वैसे जहाँ पे मैं रहती हूँ वैसा इतना इशू नहीं होता है, पर हाँ थोड़ा डर तो लगता है, पर अब वैसा नहीं रहा है।
वैसा नहीं है।
नहीं रहा।
तो आने वाले वक्त में क्या करना है आपने अपने?
अ, वैसे मुझे एजुकेशन सेक्टर पे इंटरेस्ट है, पर हाँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में मुझे कुछ करना है, आगे बच्चों को करना है, इंकरेज करना है।
हाँ। पढ़ाना है।
यस।
पढ़ाना है। तो हमारे साथ इनके टीचर भी हैं, इनसे बात करेंगे। सर, आपका नाम?
डॉक्टर मारूफ खान।
मारूफ सर, सबसे पहले तो मैं आपको दाद देता हूँ कि आपने इतने रिमोट एरिया से बच्चों को जो है बॉटनिकल टूर जो है जम्मू विश्वविद्यालय में ले जा रहे हैं। उससे पहले आपने चिंगस में रुकने का जो ये, ये फैसला लिया, ये कैसे लिया आपने?
बेसिकली ये ऑन द वे हैं, वो हम जो है मेंढर से अब जम्मू की ओर जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन और स्पेशली उनका थैंक करूंगा, और साथ में फिर हमारे पास हमारे जो है हाँ, वर्दी प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद आज़म सर के उनकी जो कोशिशों की वजह से आज हम ये एक टूर लेके मेंढर से जम्मू की ओर जा रहे हैं। और इस टूर में हमारे पास कंबाइंड टूर है बॉटनी और ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट का। तो हमारे पास इस वक्त NEP में बड़ा ज़्यादा मेन फोकस है स्किल पे और इंटर्नशिप पे।
बिल्कुल।
तो उसी सिलसिले में हम बच्चों को जम्मू में, क्योंकि हमारे पास मेंढर एक सब डिवीज़न है, हर डिपार्टमेंट वहाँ वेल एस्टेब्लिश्ड नहीं है, इसलिए वहाँ पर जम्मू में हम जाके हमारे पास सेरिकल्चर रिसर्च सेंटर है, वहाँ पर जाएंगे, ट्रिपल I am में जाएंगे, और उसके बाद हमारे पास मेगा नर्सरी जो है आर एस पुरा में, वहाँ जाएंगे, और उसके बाद हमारे पास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वहाँ पर भी हमने जाना है। हमारे पास म्यूज़ियम है हमारे पास बाहू फोर्ट में, वहाँ पर भी जाना है। तो ये सारी चीज़ों में जाके तो ये हमारे आज के जो हमारे मेंढर के बच्चे हैं, ये बड़े इंटेलिजेंट हार्ड वर्कर हैं। तो डेफिनेटली इनके लिए हमने ये, ये एक टूर ऑर्गेनाइज इसी वजह से किया है कि डिफरेंट डिपार्टमेंट में जाके वहाँ की मैनेजमेंट, वहाँ की प्लानिंग को देख के, तो इंशाअल्लाह कोई मुझे उम्मीद है कि ये बच्चे कल अच्छे एक स्किल ओरिएंटेड हो के तो कल सोसाइटी के लिए और अपने आप के लिए बेनिफिट तो होगा, इन टर्न जो है हमारे पास यूटी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए जो अच्छा एक पॉजिटिव रोल प्ले करेंगे।
मारूफ सर, मेरा आपका सवाल है कि बच्चे अलग अलग प्रकार के होते हैं।
जी जी।
आपकी टीचिंग में बहुत एक्सपीरियंस है, तो कभी ऐसा बच्चा आपको दिखा कि जो बच्चा पढ़ना ही नहीं चाहता था, लेकिन आपने उसको बदला और वो आज अच्छे जगह पे है?
सर, बहुत सारे हमारे ऐसे बच्चे हैं, अभी हमारे साथ ये मेरे साथ खड़े हैं डॉक्टर सजाद हुसैन, ये हमारे ही कॉलेज के एक उन्होंने हमारे साथ इस वक्त ज्वाइन किया है कॉलेज में, तो ये भी हमारे बॉटनी डिपार्टमेंट से थे।
हाँ।
इसी तरह हमारे पास अभी एक लड़की सेलेक्ट हुई है के एस में थर्टी सेवन्थ रैंक, वो भी हमारे कॉलेज की फर्स्ट स्टूडेंट थी। तो बच्चे हमारे ऐसा सच नहीं है कि हमारे पास इतनी पहले अवेयर नहीं थी, अब बच्चों को अवेयर किया है। अब जिस फील्ड की ओर भी हम इनको लेते हैं इंशाअल्लाह।
एंगेज करते हैं।
उस फील्ड में एक अच्छे ढंग से प्रॉपर वे से टाइम को भी मैनेजमेंट करते हैं और जो हार्ड वर्किंग करके जो भी पार्टिकुलर गोल जो है, एम जो है, उसको ये अचीव करने में कहीं पीछे नहीं रहते।
जैसे वनस्पति विभाग जो कि बॉटनी का है, इसमें ज़्यादा कंजर्वेशन पे काम हो रहा है और इस इलाके में क्योंकि बहुत सारे एंडेंजर्ड प्लांट्स हैं, ऐसे प्लांट्स हैं कि जो शायद आने वाले वक्त में नहीं दिखेंगे, तो क्या उस पर भी काम हो रहा है आप बच्चों को, क्योंकि इसमें NEP में बाज़ाब्ता बच्चों को प्रोजेक्ट्स दिए जाते हैं, कुछ क्रेडिट्स होते हैं।
जी जी। जी जी। डेफिनेटली दिया है हमने, जो अभी NEP की बात कर रहे हैं तो उसी पे हमने मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट पे हमने इंटर्नशिप के लिए इनको कुछ दिया है, क्योंकि हमारे पास जो डिस्ट्रिक्ट पुंछ है इसमें हमारे पास एज ए टेक्निकल बोटेनिकली बात करूँ तो हमारे पास सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट, सब अल्पाइन और अल्पाइन चारों रीजन जो है हमारे पास हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल हैं, बिल्कुल।
तो हमारे पास पुंछ में एक वाइड डाइवर्सिटी है अमोंग द प्लांट्स के लिए। जब प्लांट्स हैं तो ऑटोमेटिकली फिर एनिमल्स के लिए हैबिटेट प्रोवाइड हो जाती है, तो दोनों का को लिंक होकर तो एक हमारा अच्छा एक प्रोग्रेसिव वे है हमारा डिस्ट्रिक्ट। तो हमने बच्चों को इसी इंटर्नशिप के लिए तीन प्रोजेक्ट दिए, एक मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट, तो दूसरी तरफ कुछ बच्चों को हमने दे दिया वाइल्ड एडिबल प्लांट्स पर लेके, और कुछ बच्चों को हमने फॉडर यील्डिंग प्लांट को उस पर दे दिया प्रोजेक्ट। ये हमारे लोकल क्योंकि they belong to diverse habitat से हैं, तो ऑटोमेटिकली डिफरेंट रीजन से हैं, तो वहाँ के लोकल प्लांट कलेक्ट करके लाएंगे, तो फिर हम जो है टीचर मिल के हम उनको ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई करवा के तो जो भी पॉजिटिव वे से होगा उसको हम इंशाल्लाह आगे लेके चलेंगे।
बिल्कुल।
और स्किल ही एक है इस वक्त जो है NEP में मेन जो है फोकस है गवर्नमेंट का, तो definitely we pave the way for benefit for the society as well for the students.
हमारे साथ हैं ज़ूलॉजी के भी प्रोफेसर। सर आपका नाम?
डॉक्टर सरशाद हुसैन।
सरशाद सर, मैं पहला सवाल आपसे पूछूंगा कि फिशरीज़ एक ऐसा पार्ट है ख़ास तौर पे इस इलाके में, क्योंकि मैं अगर मेंढर वाली साइड में भी जाऊं तो वहाँ भी पानी है और उसके अलावा सुरनकोट वाली साइड में भी जाएंगे तो आपको पानी का अच्छा खासा प्रभाव मिलेगा।
या या या
तो क्या बच्चे इंटरेस्टेड हैं इन कोर्सेज में, ख़ास तौर पे फिशरीज़ हो, सेरिकल्चर हो, उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर आप काम कर सकते हैं?
देखिए, हमारे टूर का मेन जो मकसद है वो यही है कि हम स्टूडेंट्स को, जैसे हम गौमनासा फिश फार्म ले जा रहे हैं या सेरिकल्चर की बात की तो RSRS मीरा साहब जा रहे हैं, so that they can see practically कि हम एक्चुअल में इसको ज़रूरी नहीं आज की डेट में कि ये वन गो में जाओ कि सिर्फ आपको जॉब ही जॉब लेनी है, जॉब नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
हमने वहाँ पर इनको लिटरेचर में तो पढ़ाया, हमारे पास लाइब्रेरी में और बाकी बुक्स शुक्स अवेलेबल हैं।
हम्म।
अब जो एक्सपोजर विजिट इनका है उसका मेन मकसद यही है, लेट देम सी प्रैक्टिकली क्या हो रहा है, किस तरीके से फिश को हैच करके आप जो है वो उसको प्रोड्यूस कर रहे हो मार्केटेबल साइज़ तक, या किस तरीके से आप सिल्क से जो है वो सिल्क सिल्क वार्म से सिल्क निकाल रहे हो।
क्या हो रहा है, हम्म बिल्कुल। निकाल रहे हैं,
वंस दे विल सी तो इनके माइंड में कहीं ना कहीं आएगा कि yes we can do at our own own home, because silk के लिए क्या है, मलबरी इज़ देयर, सिल्क वार्म वहाँ पर है।
हाँ बिल्कुल।
आपने फिशरीज़ की बात की, वहाँ पर जो मेंढर में है वो सब ट्रॉपिकल है, उधर टेम्परेट है सुरनकोट में, और वेराइटी ऑफ फिशेस आप देखेंगे कि अडाप्टेशंस के हिसाब से आप जो है वो हार्ड फिशेज़ हैं उनको आप मेंढर में कर लीजिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और ख़ास करके जो विंटर जोन है हमारा जो सुनकोट वाला, वहाँ बहुत बेहतरीन फिशरी जो ट्राउट की है that can be cultured बहुत अच्छे से।
ट्राउट, बिल्कुल trout culture, बिल्कुल।
तो हम इनका इनका विजिट का हमारा मेन मकसद ही यही है कि let them explore themselves also. कहते हैं कि किसी ने कितनी लतीफ़ बात कही कि खुद शनासी खुदा शनासी है, फैल जाए तो किताब बने बात कहने में जो ज़रा सी है।
हम्म। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
तो दैट्स द मकसद।
मेरा एक और सवाल है आपसे, बड़ा दिल का सवाल है, क्या आजकल के बच्चे खासतौर जो मोबाइल के साथ चिपके रहते हैं, क्या आजकल के बच्चों में ये जहन बन चुका है कि वो कुछ ग्राउंड पे करना चाहते हैं मोबाइल को छोड़ के भी?
हाँ देखिए एक बात सुनो, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, वर्ल्ड हमेशा इसी हिसाब से चली है, कभी हो नहीं सकता। जहाँ पर हमारे पास मोबाइल है, जहाँ पर उसके बाकी चीज़ें हैं चिपकने की, वहीं से उनको बहुत सारी चीज़ों पे एक्सपोजर भी मिलता है कि ओके ये फील्ड भी है, वो फील्ड भी है, जो नॉर्मली हम शायद कभी क्लासरूम के या कंस्टेंट पीरियड ऑफ टाइम में ना बता पाएँ, वो वहाँ से वो करते हैं, फिर उसकी क्वेश्चनिंग भी आती है, फिर उसका आंसर भी मिलता है बच्चों को, और कई बार बच्चा वहीं से ट्रैक अपना पकड़ लेता है।
हम्म हम्म। इरशाद साहब, डिजिटल फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट ने दी हैं, कॉलेजेस में आज स्मार्ट बोर्ड्स लग चुके हैं, गवर्नमेंट में कॉलेज में बाज़ाब्ता इवन ऑनलाइन क्लासेस तक हैं, तो क्या इन बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन के ज़रिए जो है बड़े बड़े प्रोफेसर्स, बड़े बड़े विज्ञान लोगों के साथ भी बातचीत करने का मौका मिलता है?
या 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 देखिए हमारे मेंढर कॉलेज में मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज का सेंटर है, मूक सेंटर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मुझे पता है।
उसके अलावा ब्राउजिंग सेंटर हमने खोल के रखा है, लैंग्वेज लैब खोल के रखी है।
हम्म।
वो जो आप मेंढर को ख़तरनाक इलाका कह रहे हैं, वो ख़तरनाक इसलिए है कि वो हर फील्ड में आगे हैं।
नहीं नहीं, वो वो पूरे दुनिया में दिखाया जाता है, उस तरीके से मैं बता रहा हूँ।
पूरे पूरे <laughs> तो वो बहुत अच्छा है वहाँ पर। इन बच्चों को वही मौका, सब एवरीथिंग इज़ अवेलेबल देयर. आज की डिजिटल वर्ल्ड में वो बातें गई कि आप जाकर दिल्ली में एक्सपोजर मिलेगा तो मिलेगा, मेंढर में नहीं मिल सकता।
हम्म
Facilities are available from the government side, we are providing them, they are fetching the same.
ये बहुत ही खूबसूरत जवाब। मैं इसलिए आपको ये मेंढर के बारे में बता रहा था कि आप ख़बरों में रोज़ सुनते हो कि आतंकवादी हमला हुआ, बॉर्डर पे जो है शेलिंग हुई और और भी ख़बरें सुनते हो, लेकिन ये बच्चे एविडेंट हैं कि इस इलाके के बच्चे, जिस इलाके में एक ज़माने में चलना भी बहुत दुश्वार होता था, आज उस इलाके के बच्चे जो है ऑनलाइन एजुकेशन पा रहे हैं, उस इलाके के बच्चे बाज़ाब्ता वो सब फैसिलिटीज़ पा रहे हैं जो फैसिलिटीज़ केंद्र सरकार और यूटी सरकार ने इन तक पहुंचाई है। आने वाले वक्त में हम देखेंगे कि इस इलाके के बच्चे जो है आईएएस ऑफिसर, केएएस ऑफिसर, उसके अलावा और भी जितने भी बड़ी बड़ी पोस्टें उन पे देखने को मिलें। जुड़ते हैं straight line के साथ, देखते हैं straight line.